राजिस्तान में जोदपूर और विकनेर के बीच में छोटा सा शहर है नागौर। यहां का किला अपनी आर्किटेक्चर के लिए फेमस है। इसे अईच्छत्रपूर किला भी कहते हैं। चौती सदी में बना ये रेतीला किला राजपूर्द मुगल अर्किटेक्चर की मिसाल है। उस समय नागौर परमुगलों का राज था। नागौर किले का इतिहास महाभारत से भी जुड़ा हुआ है। पौराणिक मानताओं के मताबिद अईच्छत्रपूर किला अर्जुन द्वारा जीता गया था। जिसे अर्जुन ने अपने गुरु दोड़नाचार को भेट में दिया था। ये किला बाश्तु शाष्त को ध्यान में रखकर डिजाइन किया गया था। इस किले की सीमा पा इस किले से कई लड़ाया लड़ी गई है। यहां राजिस्तान के संतल भूमी पर बना किला है। जो अपनी उच्छी वीवारों और विशाल परिसर के लिए प्रसिद है। इस किले को अपने खुपसूरत आर्किटेक्चर के लिए आगाखान अवार्ड 2013 में मिल चुका यही नहीं यहां मौजूद कई अमारतें मुगल शासक, शाजा और अक्वाल नेवी बनवाई थी। इस के लिए के अंदर खुपसूरत चार बड़े महल हैं जिन में भक्त सिंग महल, अकबरी महल, दीपक महल और हाली रानी महल शामिल है। यह महल 17 से 19 सदी के बने हुए है इनकी दीवारों पर खुपसूरत पैंटिंस हैं जो राग राग में महलाओं की जीवन शेली, मौसम और पेड़ पोदों को दर्शाती हैं। हन्डी रानी महल की बात करें तो इस महल की दीवारों और छट पर महारा नि हन्डी रानी के खुपसूरत चित्र बने हैं। वही भक्त सिंग महल में इसकी इत्यास से जुड़ी साजिश शामिल है लेकिन ये भी एक खूपसूरत महल है ये महल भक्त सिंग को अपने पिटा की हत्या करने पर तौफे में मिला था अकबरी महल की बात करें तो इसका खूपसूरत आर्किटेक्चर मुगनों और राजपूतों की शैली में है वहीं दीपक महल की दीवारों पर खूपसूरत फूलों की डिजाइन है और ये महल काफी हवादार है इसे आबो हवा महल भी कहा जाता है मुगल गारडन और फवारे इसकी खुबसूरती बढ़ाते हैं इस किले में 95 और एक खुबसूरत मुगल गार्डन है इस किले में कई मंदिर और मस्जद हैं जिन में ज्यादातर कृष्ण और गड़िश अगवान के मंदिर है यहां पांच गुंबद वाली मस्जद भी है जो मुगल शासक अकवल ने बनवाई थी यहां पर सूफी सन्थ मुईन दिन चिष्टी की एक दरगा भी है इसी के साथ ही किले के भीतर राजपूताना शैली में बनी हुई सैनिकों की सुन्दर छट्रियां भी है इस किले में जाने के लिए तीन द्वार हैं सिरे पॉल, बीचका पॉल और कचेरी पॉल मुख प्रवेश द्वार लुहे और लकडी के लुखीले किलों से मिलकर बना है जो दुश्मनों और हातियों के हमलों से बचने के लिए बनाया गया था यह राजस्थान का ऐसा किला है जो समतर जमीन पर बना है